पंजाब से हैं हिमानी जी स्वागत है आपका हालो हिमानी जी आपको मेरी आवाज मिल पा रही है मैं सवाल कर लीजे हान जी मेरे ना फादर इनलाओ को प्रॉब्लम है पेट नहीं साफ होता उनके ठीक से और गैस भी महर ज्यादा बनती है एटीपी ठीक ठीक जी अधिए अपने इतने अमर दराज सुसर की चिंता कर रही हैं आप यकीना ने के अच्छी बहू हैं और एक निसका आप उनके लिए बना दें अभी मैं पहले भी बता रहा था ये निसका दरसल हर घर की जरूरत है ये हमारे घरों में बना हुआ रहे तो एक तो याद रहे पर कभी भी जरूरत पर सकती है साथ आट बीमारियां दस बीमारियों में बड़ा काम आता है दीए आपके किचन में सौफ है सौट है सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया में ती ये सबके किचन में मिलता ही है फिर एक बार बोलता हूँ सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया में ती ये छे चीज़ों को सो सो गराम लेकर अच्छा सा पाउडर बना दे सफूब बना दे और एक आता है नमक विशेश जिसे कहते हैं नमक जैतून ये दुनिया के अच्छे नमकियात मैंसे होता है लेकिन ये नमकी नहीं होता स्वाद में ऐसे चको तो नमकी नहीं होता है ये पहचान है कोई नकली न दे दे इसलिए बता रहा हूँ देखना है बिलकुल नमक जैसा लगता है तो ये नमक एक चुटकी लें और दो गिलास पानी में मिला दें मिक्स कर दें या एक गिलास पानी मिला दें वैसे दो गिलास में मिलाना बहतर है और ये जो पाडल छे चीजों का आपने बनाया सौफ सौट जीरा अजवाएं धनिया में ठीका इसका एक चमच खिलाएं और ये पानी पिला दें और इसी तरह अपने सुसर का खयार लगें आपको इसका बहुत पुन मिलेगा बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके बहु है आपका नमस्कार नमस्कार सर आदाव फ़किन साफ जैहिन स्वागत हमारे करनल वर्मा साब का बाजराश चाहते हैं तक्रिक देने के लिए जजा के लाएं में भी यही चाहना चाहता था हूं कि जो यह वजन के अलावा कुछ और काम में भी आता है ये जीरे का जीरे का आप बताते हैं कि खाली वजन के लिए यह में भी यही जाना चाहता था सही सवाल किया जे अच्छा देखिए जो सिर्के का मिजज है और उसका मिजज है कि वो डाइबटीज कम करें और कॉलिस्टॉल कम करें और वर्म दूर करें हमारे पार्ट ऑफ बाडी से अगर वर्म ह जाए तो उसे दूर करें और खून की चर्वी दूर करें और फालिस जदा लोग भी इसे ले सकते हैं और हार्ट के मरीज से ले सकते हैं वजन जिनका हज से ज़्यादा बढ़ गया है वो उनके लिए विशेश है लेकिन ये काम सब करता है पेड़ के लिए भी काम करता है त बहुत सारे रोक तकरीबन वैसे ही काम करता है लेकिन ये विशेश जो है वजन के लिए काम आता है लेकिन और बीमारियों में भी तकरीबन एक सा काम करता है इसलिए इसको हलके में ना लिया जाए ये विशेश तोर पर क्योंकि वजन कम करने के काम में आता है इसलिए इसे ज जीरा जो है वो हाजिम भी है और जीरा के और भूक लगाने काम भी करता है लीवर को फाइदा पहुचाने का भी काम करता है तो इसमें इस सारी विशेशता हैं लेकिन इसको रखा गया है वजन कम करने के लिए कोई भी एक दवा या मेरा एक मश्वरा एक बीमारी में कभी काम नहीं आता है मुतादित बहुत ज्यादा बीमारीयों में काम करता है जिस पर विशेश काम करता है उसका हम जिकर करते हैं आपका सवाल बहुत अच्छा था लोगों तक इसकी जानकारी भी पहुँच गए बहुत बहुत शुक्रिया करनल वर्मा जी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए अगले कॉलर है महाबीर जी स्वागत है आपका जी नमस्कार सर याकिम जी से बात कराओ जी आदा महाबीर जी आपको स्वागत है हमारे प्रोगाम में हां जी मेरे पेट में गैस बनती है जी है और जी नमसर गें सर गैस बनती है और पैरों में सूझन हो जाती है एक अच्छा नस्वा इस्तमाल करें और फाइदा उठाएं देखिए सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती और अलसी ये साथ चीज़ें सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया मेती और अलसी सौ सो ग्राम खरीद कर पाउडर बना लें और एक आता है नमक विशेश जिसे नमक जैतून कहते है ये अलग से सौ ग्राम खरीद के रख लें एक चुटकी नमक जैतून एक या दो गिलास पानी में मिलाएं और ये जो साथ चीज़ों का पाउडर आपने बनाया है ये एक चमच खाके ये पानी पी लिया करें दिन में एक बार ये जाद जादे दो बार आपकी सारी कटनाई का अच्छा होना मुम्किन है अगले कॉलर है स्वागत है आपका स्वागत है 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 स्वागत स्व पिर में खुझी ही लगती है और ताने ताने से होते हैं मोटे मोटे जैसे जितनी वो खाली उपर आते रहाती है ठीके कोई दवा खा रहे हैं क्या दवा उसके लिए मैं अल्षी और गौंद मोरिंगा करी बता ले आपने वो और अल्षी और खाने वाला चूड़ा एक चुटकी बर और दवा क्या हो जाए उसके लिए क्या हो वेशी वो खुझी ही लगती फिर यह हो जगता है मेरा ये मिसेज को मैं कई इन से दवा खिला रहा हूं जिस्ति स्की बिजीज जो होगी दिया उसमें बहुत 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 इंगा सबेग और अल्ची और आउला ये जीज मिलांके और वो खुछ खलर को खिल जोगया लेकिन उसमें इतने दिन तक और खिलाना मड़ेगा परेज करने की ज़रूद नहीं है और इसकिन का रंग चेंज हो रहा है यह आसानी अच्छी बात है यूनानी तोड़ा देर में फायदा करती है सहीं वाले रोग इसे पूरा कर पाते हैं और यह आप देते रहें पानी से दें या कम चर्बी के दूसरे दें पर आप भी लेते रहें जो नुस्खा ले रहें और आप अपने सर में जो हमारी महिलाएं देखिये पतनी भी आपके ऐसा जरूर करती होगी कि दूद कि मलाई जमा करकर कर एक्गी निकाल लेते हैं वो गी अपने सर में लगाया करें और दो-चार घंटे लगा रहें और फिर आप गुसुल कर लें नहा लें इसनान कर लें तो दो चार महीने लगातार इस्तामाल लाजमी है युनानी में अगर पहले भी फायदा हो जाए तो कोर्स पूरा करना चाहिए जितना आपको डॉक्टर बताएं आपको फायदा मुमकिन है और 74 प्लस में आपकी जाहे होंगे मैं दूआ करूँगा कि भगवान आपको जल्दी अच्छा कर दें लखनाव से हैं अजे प्रताब जी स्वागत है आपका नमस्कार हकीन साथ जैहिन स्वागत है आपका हमारे से पीट में बहुत दड़ होता है चीक है कब से होता है क्या बताएं डॉक्टर न जर बस डॉक्टर ने बताया कि नॉर्मन लेकिन साथ अराम नहीं और दवा खा रहे हैं चीक है अच्छा देखिए एक आता है बेल का मुरब्बा पत्थर बेल का मुरब्बा या बेल पत्थर का मुरब्बा इसे इंगलिश में कोविट का मुरब्बा भी कहते हैं ये एक पीस खाये रोजाना सुबह खाली पेट बस ये खालिया करिए एक बार एक नहीं खा सके तो आदा पीस खालिया करिए और पानी पीलिया करिए वैसे तो इसी से फाइदा हो जाना चाहिए और अगर फिर भी फाइदा कम लगे या जल्दी फाइदा चाहिए तो नमक जैतून आता एक नमक जैतून एक ऐसा नमक जो स्वाद में नमकीन नहीं होता यह उसकी पहचान है असली वाला ले एक चुटकी दो गिलास पारी मिला कर यह ख प्रजिस्थान से है विजय स्वागत है आपका नमस्ते स्वादम जी नमस्कार सर अब मेरे पच्टी साल से टीनित्स नमक की भीमारी है और कानों दोनों कानों में आवाज आती है और सारी दिशन दूलरने नहीं बन पाता है उम्रे कितनी है अलोपैतिकों को इलाज करवाय है उसका एज बता दीजिए सर एसे बैठे मेरी तरह है ठीक है और यह कान इस से मिलागी है समझ लें जैसे मैं कह रहा हूं अगर आपने समझ लिया ऐसे मोंड़ा उपर नहीं करना कान ही जाएगा मोंड़े के पास आपका कान मिले या नहीं मिले मेरा तो मिल जाता है तो ऐसे करते रहें आप जितना भी कर सकते हैं वैसे कम असकाम तीन मिनट जिस चुआरु करें और तीन मिनट ये एक्सरसाइस में बता रहा हूं जीए ऐसे ठोड़ी को यहां से पकड़ें ऐस से देखी, मैं कहां तक लाता हूँ, यहां तक आ जाती ही ठोड़ी, और यहीं देखना है, यह exercise भी तीन मिनट रोजाना करनी है, चाहे, एक एक मिनट करके छे बार में करें, दस बार में करें, लेकिन यह exercise हो जानी चाहिए, ठीक है, अब आपको क्या करना है, यह exercise तो आप छोड यहीं नहीं और कम असकम पंदरा दिन लगातार करें, पंदरा दिन में आपको फर्क नजर आ जाना चाहिए, और एक गौंद आता है, गौंद सिया, इसे काला गौंद भी कहते हैं, गौंद सिया भी कहते हैं, एक विशेश गौंद है, जो अक्सर नकली भी मिल जाता है, तो पॉनिश कलर का थोड़ सा काल ब्राउन कलर लिए हुए काला पन लिए हुए ये पंदर सोले रुपे का एक गिराम आ जाता है कड़वा बहुत होता है लेकि नकली भी बहुत मिलता है असलिए लेने की जिम्मेदारी आपकी आदा गिराम सुबा इसका पॉडर बना लें ये नकली आपके अपने प्रूगरम दो हम दो बार खाया है बाप ये इस्तमाल कर दे तो आपको फाइदा मुमकीर फ्रामपूर से में फुष्पात जी स्वागत थे आपका नमषकार कौर मैम आपका सवाल को प्रिश्पा जी स्वागत करता है हम आपके अपने प्रोगाम में नमस्कार बहुत बहुत नमस्कार आपका बात करने को मौका मिला आपके जी मेरा इचमें का सवाल है आपके जी मेने दवाई भंगाई है जी खाग जो तो उस्को किस तरीके से लेह हूं और मतलब जो दो दवाईने में खाती हूं शुगर भी ए है तो दुगंद भी और मतलब जो चोड़ दूए हूं हाँ देखिए दवाइं नहीं छोड़नी अभी और दवाइं कैसे खानी है वो दवाइं में खाते रहें और ये भी दवाइं खाएं और जिस रोग में फाइदा होता रहा है उसकी दवा कम करते जाएंगे डाक्टर के मेश्वरे से देखिए गौन मौरिंगा कैसे इस्तमाल कर सकते हैं ये सो ग्राम गौन मौरिंगा है और तीन सो ग्राम धनिया सो ग्राम आवला और सो ग्राम मेथी तीन सो ग्राम धनिया सो ग्राम आवला सो ग्राम मेथी और सो ग्राम ये आपके पास गौन मौरिंगा इसको पॉर्डर बनाकर एक चम्मस सुबा एक चम्मस शाम सुब ताइराइट की गोली कि साथ या बाद में या पहले कभी भी ले सकते हैं एक चमच और एक चमच रात को सो तिसम में, ये आप लिया करें, ये आपके थाइराइट से त्लुक रखता है और दीरे दीरे छह साथ महीने लगेंगे आप फिर चेक कराना दो आपको टाक्टर को भी अच्छा लगेगा और आपको भी किस तेजी से कम होता होता अपनी जरुरत के मताबिक आना चाहिए अब रहे बी-पी शूगर और कॉलिस्टॉल तो इसमें जो सिर्का है आपको पास दो चम्मच एक गिलास पाने मिलाई है और उसमें एक चुटकी काने का सोड़ा भी मिला सकते हैं और ये पी लिजए खाने के बाद सुवे नाच्टे के बाद और रात को खाने के बाद ये आपके इन दोगों के लिए बहुत मुफीद बह भी लग सकते हैं गौन सिया जिन को खाना है वो इसको पाउडर बना लें और क्योंकि ये कड़वा होता है इसलिए और चिपकता भी गौन होने के नाते ये जबान में चिपकता है और कड़वा बहुत होता है तो इसे अगर शुगर है तो मलाई में जराची मलाई में मिलाक कर ग्राम सुबा नाश्टे के बाद रात को क्हाने के बाद खाना बहतर है और कम चर्बी के दूसरे आप इसे ले सकते पानी dış ले सकते इस तरह आप दुआएं ख़ाएं और फाइदा हो तो आपसे आप वादा करें कि हमें जरूर फोन करके बताएंगे जे